हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे जनरल प्रोसेस ऑफ EIA। तो EIA का क्या प्रोसेस होता है जनरल, वो हम पढ़ेंगे। तो EIA की फुल फॉर्म है इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट। और एक जो मैंने वीडियो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट का क्या कंसेप्ट है और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है वो अलग से पढ़ाया है, बनाया है, वो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर। तो आज तो हम पढ़ेंगे EIA process होता क्या है। तो इसकी स्टेजेस होती हैं डिफरेंट टाइप की, और ये स्टेजेस जो फॉलो करते हैं EIA में, ये डिफरेंट कंट्रीज़ में, अलग-अलग कंट्रीज़ में अलग-अलग तरह की होती हैं, लेकिन मोस्टली जो क्या होती हैं, ये स्ट्रक्चर जो होता है EIA का वो कॉमन होता है, एक जैसा होता है। तो उसमें कुछ बेसिक स्टैंडर्ड्स होते हैं, टूल्स होते हैं जिनको फॉलो किया जाता है। इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट जो है इसमें कुछ स्टेप्स होते हैं जो कि इक्वली इम्पॉर्टेंट होते हैं और वो डिपेंड, डिपेंड कर, डिफाइन करते हैं परफॉर्मेंस ऑफ द प्रोजेक्ट। किसी भी प्रोजेक्ट के परफॉर्मेंस पे ये सारे स्टेप्स जो हैं इक्वली इम्पॉर्टेंट होते हैं इसके लिए। तो क्या होता है कि जो typically the environment impact consist of steps which, तो ये तो हमने पढ़ा। Typically the EIA process begin with screening. कोई भी जो EIA process होता है, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट प्रोसेस, सबसे पहले वो शुरू होता है स्क्रीनिंग से, और उसके बाद क्या होता है कि इन सारी स्टेजेस होती हैं और स्टेजेस में एंड में बनता है इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट रिपोर्ट बनती है, EIA report. और उसके बाद क्या होता है, फिर फॉलो अप होता है कि उसको जारी रखना होता है, फिर उसको देखना, देखते रहना होता है कि वो प्रोजेक्ट कैसे चलता है, उस प्रोसेस को बोलते हैं फॉलो अप। तो शुरू कहाँ से होता है, स्क्रीनिंग से, और एंड होता है ये, ये रिपोर्ट बनती है। तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि टाइप्स क्या होते हैं EIA के। जो ये मैंने टॉपिक बनाया है तो बिल्कुल जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं मैक्सिमम कवर हो जाएंगे। तो EIA टाइप्स की बात करें हम तो EIA को क्लासीफाई करते हैं इनटू टू कैटेगरीज। दो कैटेगरीज में इसको क्लासीफाई करते हैं। एक होता है रैपिड EIA और दूसरा होता है कंप्रीहेंसिव EIA। रैपिड नाम से ही पता है कि क्या रैपिड मीन्स कि जल्दी जल्दी करना, और इसके लिए शॉर्ट टाइम में करते हैं, क्विक असेसमेंट की जाती है, इन्वायरमेंटल जो इम्पैक्ट्स होते हैं किसी उसके लिए की जाती है। और it is the initial study carried out ये मिनिमम पीरियड ऑफ कितने मंथ में? तीन मंथ में। क्वेश्चन आता है कि रैपिड EIA कितने टाइम में किया जाता है, तो वो थ्री मंथ्स में किया जाता है। जहाँ क्या होता है कि डेज़ की बात करें तो मैक्सिमम वन ट्वेंटी डेज़ रखे होते हैं, इसमें इसको पूरा करना होता है। इसके अलावा क्या होता है, ये रैपिड EIA क्यों कहाँ कहाँ करते हैं? ऐसी जगह पर जहाँ पर ख़ास कर एक्सपेंशन ऑफ एग्जिस्टिंग यूनिट या प्रोजेक्ट कोई एग्जिस्ट कर रहा है ऑलरेडी प्रोजेक्ट, उसका एक्सपेंशन करना है, उस केस में हम रैपिड EIA करते हैं। जैसे कि कोई प्रोजेक्ट में किसी में कोई चीज़ बना रहे हैं हम, उसकी मैन्युफैक्चरिंग बढ़ानी है, प्रोसेस बढ़ाना है, तो उसमें रैपिड EIA कर सकते हैं। जैसे जैसे कोई रोड बना रहे हैं, उसकी एक्सपेंशन करनी है, उसको बड़ा करना है, ब्रॉड करना है, तो उसके लिए भी रैपिड EIA कर सकते हैं। तो इसके बाद क्या होता है कि उसके बाद हम देखते हैं कि रैपिड EIA में और क्या चीज़ होती है। Rapid EIA covers one year baseline data for data for various environmental components. बहुत सारे इन्वायरमेंट कंपोनेंट होते हैं जैसे air, noise, water, land, biological, socio economic include जैसे पैरामीटर्स होते हैं जो ह्यूमन इंटरेस्ट के लिए होते हैं, ये इनको हम कवर करते हैं। और रैपिड EIA में होता क्या है कि वन सीज़न का, जैसे गर्मियों में कर रहे हैं तो तीन मंथ गर्मियों के हो गए, या सर्दियों में हो गया तीन मंथ सर्दियों के हो गए, या तो इसमें एक सीज़न ही कवर होता है EIA में, जो रैपिड EIA करते हैं जब हम। तो क्या होता है, after it gets appraisal from ministry of environment and forest, जब ये कर लेते हैं और अप्रेजल मिल जाता है, अप्रूवल मिल जाता है ministry of environment and forest से, तो फिर हम नेक्स्ट जो फेस जिसको बोलते हैं कंप्रीहेंसिव कंप्रीहेंसिव असेसमेंट करते हैं, जो कि लगभग सिक्सटीन मंथ्स तक होती है। ये डिटेल ये ये की जाती है कंप्रीहेंसिव असेसमेंट। तो इसमें क्या करते हैं, कंप्रीहेंसिव इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट में क्या होता है, बहुत सारा डेटा कलेक्ट करते हैं और इसमें जो कलेक्ट करते हैं डेटा फॉर फोर सीज़न के लिए, उसमें एक सीज़न के लिए करते थे रैपिड EIA के लिए थ्री मंथ्स के लिए या वन ट्वेंटी डेज़ के लिए, यहाँ पर चार सीज़न का करते हैं जिसमें मानसून आ गया, पोस्ट मानसून हो गया, विंटर और समर सीज़न आ गया। तो फिर क्या करते हैं, जो मेथड यूज़ करते हैं हम इस इसमें, उनमें क्या करते हैं कि जो रैपिड या कंप्रीहेंसिव में इसमें ये मेथड यूज़ होते हैं, ये ये करने के दौरान उसमें होता है ad hoc method, overlay method, checklist method, network method, ये इंटीग्रेटेड मेथड या ये वाले मेथड, मैट्रिक्स मेथड यूज़ किए जाते हैं, या कंप्यूटर एडिड सिस्टमेटिक अप्रोच लगाई जाती है इनको करने के लिए, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट को करने के लिए इस तरह के मेथड फिर हम यूज़ करते हैं।
तो नेक्स्ट क्या होता है हमारा, फिर एक चीज़ नई इंपॉर्टेंट चीज़ और होती है EIA में, वो होती है पब्लिक पार्टिसिपेशन। कि पब्लिक की पार्टिसिपेशन भी इम्पॉर्टेंट होता है, इम्पॉर्टेंट हिस्सा होता है EIA का। तो इसमें क्या होता है, इन्वॉल्व होता है, पब्लिक इन्वॉल्वमेंट होती है। ये फंडामेंटल प्रिंसिपल है EIA का। तो इसमें क्या करते हैं, it is it only provide opportunity to those directly affected by the project to express their views on the environment. ये उन लोगों के लिए होता है ख़ासकर जो क्या होते हैं, सीधे सीधे उस प्रोजेक्ट के लगने से क्या होंगे, जो है जिनको असर पड़ेगा, इफ़ेक्ट पड़ेगा, उन लोगों के लिए होता है। तो इस इस जो पब्लिक पार्टिसिपेशन से और क्या आता है, ट्रांसपेरेंसी भी आती है। तो इन्वायरमेंटल क्लियरेंस सिस्टम में जो होता है तो तो इंट्रोडक्शन ऑफ पब्लिक हियरिंग में क्या होता है, as a part of assessment होता है, जैसे मैंने बताया। इसमें क्या होता है, लोकल लोग, स्टेक होल्डर्स और जो हैं ये वाले क्या करते हैं, हिस्सा लेते हैं पब्लिक पार्टिसिपेशन में, पब्लिक हियरिंग में। Public hearing is are called for the project involving a large displacement of residents और सीवियर इन्वायरमेंट इम्पैक्ट्स। उन लोगों के लिए भी पब्लिक हियरिंग की जाती है जो प्रोजेक्ट की वजह से डिस्प्लेस हो जाएँगे, उनके लिए जिनको सीधा सीधा इफेक्ट पड़ रहा है इस प्रोजेक्ट की वजह से उन लोगों को। तो उसके लिए जब ये पब्लिक हियरिंग होती है तो जो डिसीज़न होता है हियरिंग करने के लिए वो क्या होता है, जब से प्रपोज़ल आता है प्रोजेक्ट का, उसके विद इन थर्टी डेज़ में, तीस दिन के अंदर अंदर ये पब्लिक हियरिंग के लिए क्या किया जाता है, पब्लिक हियरिंग बुलाई जाती है, कॉल की जाती है। डिसाइड और क्या होता है कि इम्पैक्ट असेसमेंट डिवीज़न जो है वो होल्ड करता है, डिसाइड करता है पब्लिक हियरिंग को। और ये क्या करते हैं, इसके साथ साथ कम से कम भी दो न्यूज़पेपर के लिए पब्लिक हियरिंग में कम्युनिकेट भी करना लोगों को किसी तरीके से, तो वहाँ पर कम से कम दो न्यूज़पेपर को at least thirty days prior to the hearing में, हियरिंग से तीस दिन पहले दो न्यूज़पेपर में ये चीज़ पब्लिश भी, नोटिस जो होता है पब्लिक हियरिंग का, वो नोटिस को पब्लिश करना होता है दो न्यूज़पेपर में भी। और क्या होता है कि जो प्रोजेक्ट प्रोपोनेंट्स होते हैं, जो प्रोजेक्ट लगाते हैं, वो क्या करते हैं, are provided provide to the state pollution control board with an executive summary of the project. जो प्रोजेक्ट लगा रहे होते हैं, जिसको बोलते हैं प्रोजेक्ट प्रोपोनेंट्स, वो क्या करते हैं, स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को एक समरी के तौर पर वो क्या करते हैं, वो प्रोजेक्ट का क्या करते हैं, दो लैंग्वेज में, प्रोजेक्ट का टू लैंग्वेज में समरी देते हैं। एक समरी देते हैं, चाहे वो इंग्लिश में हो या वहाँ की लोकल लैंग्वेज में हो, तो जो प्रोजेक्ट लगाने वाला होता है वो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को वो इस दोनों लैंग्वेज में इस प्रोजेक्ट के रिलेटेड कि प्रोजेक्ट में क्या क्या होना है उसके रिलेटेड समरी वो सबमिट करते हैं। तो इसके बाद नेक्स्ट क्या होता है, जनरल प्रोसेस ऑफ, फिर इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, ये फ्लो चार्ट देखने को मिलता है हमें, यही होता है जनरल प्रोसेस जो EIA का चलता है। क्योंकि मैं कोई भी चीज़ जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसमें क्या है कि ये चीज़ें सारे बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं यूपीएससी जैसे एग्ज़ाम में भी क्या होंगे, कवर हो जाते हैं अगर ये सारा हम पढ़ेंगे एक वन बाई वन। उसके बाद हमारा ये शुरू हो जाता है कि जनरल प्रोसेस क्या है EIA का, ये फ्लो चार्ट के थ्रू पता चलता है ईजिली। ये फ्लो चार्ट है तो इसमें तो इसमें क्या होता है कि पहले तो कोई जो प्रोजेक्ट है प्रपोजल आइडेंटिफिकेशन होती है, क्योंकि प्रोजेक्ट लग रहा है उसकी आइडेंटिफिकेशन होती है। उसके बाद फिर स्टेप आता है स्क्रीनिंग। पहला जो स्टेप है, जैसे मैंने बताया कि कौन सा स्टेप होता है, स्क्रीनिंग होती है। और स्क्रीनिंग के बाद क्या होता है, क्योंकि इसको पहले हम थोड़ा सा पढ़ेंगे फ्लो चार्ट के में, फिर हम इसकी जो डिस्क्रिप्शन लिखी है राइटिंग में वो भी हम पढ़ेंगे ताकि वो आपको राइटिंग में मटेरियल भी मिल जाए। तो जब आइडेंटिफाई हो गया प्रोजेक्ट की ये प्रोजेक्ट लगना है, उसकी स्क्रीनिंग पहले होती है। और स्क्रीनिंग में क्या होता है, पता चलता है कि कि EIA ज़रूरत है कि नहीं, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट इस प्रोजेक्ट करने के लिए करना है या नहीं करना है, वो डिसाइड होता है स्क्रीनिंग में। स्क्रीनिंग में ये पता चलता है कि इस प्रोजेक्ट के लिए EIA ज़रूरत है या नहीं ज़रूरत है, वो चीज़ की जाती है। और अगर तो क्या होता है कि अगर पता चलेगा कि प्रोजेक्ट की EIA नहीं ज़रूरत, तो फिर तो प्रोजेक्ट आगे फिर हो जाता है फॉरवर्ड और प्रोजेक्ट लग जाता है। लेकिन अगर प्रोजेक्ट को EIA की ज़रूरत है तो फिर ये वाले स्टेप्स जो हैं फॉलो करने होते हैं EIA के लिए, किसी भी इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट के के लिए। तो इसमें क्या करते हैं फिर हम जो है ये हम क्या करते हैं, ये सेटिंग, तो यहाँ पर क्या होगा, अगर EIA ज़रूरत पड़ेगी तो फिर नेक्स्ट स्टेप आएगा स्कोपिंग करते हैं। स्कोपिंग के बाद क्या होता है, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट एनालिसिस होता है। एनालिसिस के बाद मिटिगेशन मेजर होते हैं। क्या लेते हैं कि भाई इम्पैक्ट को जो पढ़ेंगे, वर्स्ट इफेक्ट या बैड इफेक्ट, उनको कम करने के लिए मिटिगेशन की जाती है। फिर EIA की रिपोर्ट बनती है। फिर जो है रिव्यू के लिए होता है, है और उसके बाद डिसीज़न मेकिंग की जाती है। नेक्स्ट क्या है, डिसीज़न मेकिंग की जाती है कि प्रोजेक्ट को अप्रूव किया जाता है, कर सकते हैं डिसीज़न मेकिंग में या नहीं कर सकते। अगर नहीं हुआ अप्रूव तो उसको रीडिज़ाइन और रीसबमिट किया जाता है, अगर नहीं होना अप्रूव। और इन केस अगर अप्रूव हो गया तो फिर क्या होता है, इम्प्लीमेंटेशन हो जाती है इसकी, कि प्रोजेक्ट लगने के लिए इम्प्लीमेंट शुरू हो जाता है प्रोजेक्ट लगना। और उसके बाद फॉलो अप होता है कि कि आगे प्रोजेक्ट में सिस्टम ठीक चल रहा है कि नहीं, सारा सिस्टम जिस हिसाब से रखा था, जिस हिसाब से जो स्टैंडर्ड्स हैं गवर्नमेंट के, उस हिसाब से उसके लिए फॉलो अप चलता रहता है फिर। तो ये प्रोसेस होता है। और इसमें एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट ये चीज़ होती है कि पब्लिक इन्वॉल्वमेंट होती है। और हम देख पा रहे हैं कि एक तो पब्लिक इन्वॉल्वमेंट स्कोपिंग के टाइम होती है और दूसरा जो है पब्लिक इन्वॉल्वमेंट होती है रिव्यू के टाइम, जब रिव्यू करना होता है उसके टाइम ये चीज़ होती है, पब्लिक की इन्वॉल्वमेंट, लोगों की वहाँ के इन्वॉल्वमेंट होती है। अब क्या होता है कि ये थोड़ा सा हमने कर दिया, इसका डिटेल अब हम पढ़ेंगे कि होता क्या है, किस स्टेप में क्या क्या होता है। ये जब आप नीचे पढ़ेंगे, दोबारा से आप चार्ट देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या होता है, ये ये प्रोसेस क्या होता है। लोग इस EIA को, इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को ऐसे डिफ़िकल्ट और कॉम्प्लिकेटेड बना देते हैं, लेकिन ये बहुत ईजी है, कोई मुश्किल नहीं है इसमें। तो क्या होता है फिर कि ये ये भी एक चार्ट है जिसमें आप देख सकते हैं, इस इसके थ्रू भी कि कुछ एडिशनल जो हैं स्टेप्स हैं इसमें कि भाई स्कोपिंग के बाद बेस लाइन स्टडी आया, फिर प्रेडिक्शन किए इम्पैक्ट्स, फिर वैल्यूएशन, फिर मिटिगेशन, ये ये रिपोर्ट बनी, रिव्यू हुआ, फिर डिसीजन मेकिंग में येस और नो हुआ, वो देख पा रहे हैं। और फिर क्या होता है मॉनिटरिंग, अगर येस होगा तो फिर वही फॉलो अप मॉनिटरिंग होगी, ऑडिटिंग होगी वगैरह। तो हम ये वन बाई वन पढ़ेंगे और सारी चीज़ें इसके पढ़ने से हमें क्लियर हो जाएगा फिर। तो जो EIA होते हैं इसमें वैसे जनरली जो आठ स्टेप्स होते हैं, लेकिन कुछ स्टेप्स होते हैं हम कितना भी, तो उसमें जो स्टेप्स होते हैं EIA में उनको हमने क्या किया है, प्रेजेंटेड किया है वन बाय वन हम बताएंगे कि क्या क्या होता है। तो जैसे मैंने आपको लोगों को बताया कि सबसे जो पहला स्टेप होता है वो होता है स्क्रीनिंग। स्क्रीनिंग जो है EIA की फर्स्ट स्टेज होती है। तो उसमें ये बताया जाता है कि जो प्रपोज्ड प्रोजेक्ट है, और एक चीज़ याद रखना कि ये जो EIA की जाती है वो लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं, लेकिन पता नहीं चलता कि EIA किसी प्रोजेक्ट के लगने से पहले किया जाता है। अगर कहीं कोई रोड बननी है या एक्सपेंशन होनी है उससे पहले किया जाएगा।
जब वो कोई आदमी वो उस, उसको बोलते हैं प्रपोज्ड प्रोजेक्ट, जो अभी प्रपोज किया, लगा नहीं है प्रोजेक्ट। अगर कहीं डैम बनाना है तो पहले उसका क्या होगा, EIA किया जाएगा, डैम बनेगा नहीं, पहले वहाँ पर साइंटिस्ट और एक्सपर्ट चले जाएंगे, वहाँ की स्टडी करेंगे इन्वायरमेंटलिस्ट, और फिर बताएंगे कि क्या इफ़ेक्ट पड़ते हैं, पड़ सकते हैं ये प्रोजेक्ट लगाने की से। तो उसके बाद क्या होता है कि फिर प्रोजेक्ट लगता है जब क्लियरेंस मिल जाती है डिसीजन मेकिंग के बाद कि मिल गया भाई ठीक है, उसके बाद। लेकिन EIA जो करते हैं हम, ये प्रपोज्ड प्रोजेक्ट के लिए करते हैं कि प्रोजेक्ट यहाँ पर लगाना है, तो वो प्रोजेक्ट जब लग जाता है उस समय नहीं करते, उससे पहले करते हैं ये चीज़। तो जो स्क्रीनिंग होती है इसमें क्या करते हैं, ये फर्स्ट स्टेज होती है स्क्रीनिंग। तो इसमें क्या करते हैं, प्रपोज प्रोजेक्ट के लिए कि इसमें EIA ज़रूरत है या नहीं है, ये चीज़ हम देखते हैं। अगर EIA नहीं ज़रूरत तो क्या होता है कि प्रोजेक्ट फिर लगा देते हैं, अगर ज़रूरत है तो फिर पहले EIA करते हैं, फिर प्रोजेक्ट लगता है। तो इसमें क्या होता है, this step determines, EIA में स्टेप क्या होता है, whether EIA or not EIA required required for a particular project. किसी भी प्रोजेक्ट के लिए EIA ज़रूरत है या नहीं है, ये एक चीज़ पता चलती है यहाँ पर। और कितने लेवल का EIA चाहिए, कितना चाहिए, वो भी यहाँ पर डिसाइड होता है स्क्रीनिंग में। तो इसके स्क्रीनिंग के आउटकम क्या निकलते हैं कि फुल या कंप्रीहेंसिव EIA ज़रूरत है या लिमिटेड EIA ज़रूरत है, जब मैंने बताया कि नहीं ज़रूरत है EIA की, ये चीज़ें निकलती हैं स्क्रीनिंग करने से। स्क्रीनिंग के बाद आता है जो वो आता है next next step scoping. Next step is scoping. तो इसमें क्या होता है, जो आप जब पढ़ेंगे तो एक साइड से आप फ्लो चार्ट या उसको प्रिंट करके जब बुक उसकी सामने रखेंगे फ्लो चार्ट की, तो यहाँ से जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो उसको देखते जाएंगे, तो उससे क्या होगा कि आपको ईज़िली पता चलेगा कि क्या क्या चीज़ किस स्टेप में हो रहा है और क्या कैसे होता है। तो स्टोप स्कोपिंग में क्या करते हैं, इसमें की जो इश्यूज़ होते हैं, की इश्यूज़, उनको आइडेंटिफाई किया जाता है, जिसको फिर हम फिर आगे फर्दर इन्वेस्टिगेशन करते हैं। यहाँ पर किसी भी प्रोजेक्ट के रिलेटेड क्या की इश्यूज़ हैं, जैसे कोई अगर डैम बना रहे हैं तो वहाँ पर कितना इलाका डूब जाएगा, कौन से सेंसिटिव एरियाज़ होंगे जहाँ वहाँ पर कोई इंडेंजर्ड प्लांट्स या स्पीशीज़ या एनिमल स्पीशीज़ डूब जाएंगे। तो हर एक प्रोजेक्ट का अलग अलग इश्यूज़ होते हैं। रोड बनेगी तो वहाँ पर क्या क्या चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, लैंडस्लाइड होगी, क्या क्या होगा, वो चीज़ें जो की इश्यूज़ होती हैं, तो वो चीज़ें आइडेंटिफाई की जाती हैं स्कोपिंग में। तो इस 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 स्टेज में क्या करते हैं हम, इसके अलावा बाउंड्रीज़ को डिफ़ाइन करते हैं एंड टाइम लिमिट, कितना टाइम लगेगा, ये चीज़ भी हम इसमें डिफ़ाइन करते हैं।
इसके अलावा in this process public participation भी कराई जाती है, जिससे कि लोकल नॉलेज को लिया जाता है, इकट्ठा किया जाता है, जिसमें ग्राउंड रियलिटी लोगों को ज़्यादा पता होता है। अगर मैं कहीं किसी स्टडी में करने जाता हूँ, जहाँ कोई भी कोई स्टडी करने जाता है किसी एरिया की, तो वहाँ के लोगों को वहाँ की ग्राउंड रियलिटी ज़्यादा पता होती है। तो इसमें लोगों का इन्वॉल्वमेंट, लोकल पीपल का इन्वॉल्वमेंट होता है ताकि ग्राउंड रियलिटी पता चले वहाँ पर कौन कौन से क्या पैरामीटर्स हैं उनकी। तो इससे क्या होता है, ये ट्रांसपेरेंट प्रोसेस होता है, उसमें पब्लिक कंसल्टेशन भी होती है। तो एक्टर्स क्या हो गया, वो लोग जो इन्वॉल्व होते हैं इस स्कोपिंग प्रोसेस में, उसको उनको बोलते हैं एक्टर्स, जो कि पार्टिसिपेंट्स हैं। एक्टर मीन्स जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। इसमें जो प्रोपोनेंट हो गया, प्रोपोनेंट जिसने प्रोजेक्ट लाया है, लगाना है, वो EIA कंसल्टेंट्स हो गए जो एक्सपर्ट हो गए, environmental expert, EIA experts, supervisory authority होती है जो सुपरविज़न कर रही होती है EIA की, कुछ एजेंसीज होती हैं अदर रिस्पॉन्सिबल एजेंसीज, और लोग भी इन्वॉल्व होते हैं, पब्लिक जो इफेक्ट हो रहे हैं, और कोई इंटरेस्टेड पब्लिक भी वहाँ पर इन्वॉल्व होती है इस स्कोपिंग प्रोसेस में। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में एक आता है बहुत सारा पेपरों में यूपीएससी के भी और बाकी भी कॉम्पिटिटिव में, कि टर्म्स ऑफ रेफरेंस कौन से जगह पर सेट की जाती है, आती है, इन्वॉल्व होती है किस स्टेप ऑफ EIA के, कौन सी स्टेज में। तो स्कोपिंग का इम्पॉर्टेंट हिस्सा होता है टर्म्स ऑफ रेफरेंस, ये भी आपने जरूर याद करना है। टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या होता है, is a document produced by, it's a document produced by the authority conducting the EIA। ये एक डॉक्यूमेंट होता है और वो अथॉरिटी ये प्रोड्यूस करती है जो EIA कंडक्ट कर रही होती है, और it is formed during scoping the second stage. तो क्या होता है, टर्म्स ऑफ रेफरेंस कब बनाया जाता है, जो EIA का दूसरी स्टेज होती है स्कोपिंग, उसके दौरान। तो टी ओ आर, जिसको शॉर्ट में टर्म्स ऑफ रेफरेंस को टी ओ आर बोलते हैं शॉर्टकट में, is an important document in the process of EIA because it sets the guideline of the study. ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है क्योंकि आगे EIA कैसे चलेगी, वो स्टडी जो चलेगी उसका जो ये इम्पॉर्टेंट एक डॉक्यूमेंट होता है जो कि गाइडलाइन क्या हुए हैं हमारे इस स्टडी के लिए, वो डिसाइड करता है टर्म्स ऑफ रेफरेंस। तो terms of reference is drawn up with the following question in mind. जब टर्म ऑफ रेफरेंस बनाई जाती है तो कुछ क्वेश्चंस आते हैं दिमाग में, वो क्वेश्चन रेज करके दिमाग में बनाई जाती है, जैसे कि पर्पज़ क्या है स्टडी का, जो ये वहाँ पर प्रोजेक्ट में कर रहे हैं उसका पर्पज़ क्या है प्रोजेक्ट का, वहाँ पर जो एरिया में कर रहे हैं, एक्सटेंड कितने एक्सटेंड तक करनी है स्टडी, वहाँ stakeholders requirement, each stakeholder look at different aspects of the project differently, complex information to be explained appropriately. तो इसके अलावा कौन-कौन चीज़ें इन्वॉल्व होंगी, क्या होंगे, तो किस किस की रिक्वायरमेंट ज़रूरत पड़ती है यहाँ पर, वो चीज़ भी टर्म्स ऑफ रेफरेंस में हम देखते हैं।
नेक्स्ट आता है जो इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है वो देखने को मिलता है यही है, वो है base line of data collection. Base line जो डेटा कलेक्शन का होता है वो क्या होता है? Base line information is important reference point for conducting ये कुछ ये ये जब करते हैं तो कुछ बेस लाइन डेटा चाहिए होता है। तो इसमें क्या होता है, base line refer to the collection of background information on the biophysical, social and economic setting of proposal proposed project area. Project जो एरिया है वहाँ के रिलेटेड जो बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन है उसको जो हम कलेक्ट करते हैं, जिसमें सोशल और इकोनॉमिक्स भी हो गया, या एरिया का क्या ज्योग्राफी है उसके रिलेटेड जो वो वो डेटा होता है उसको बोलते हैं बेस लाइन इंफॉर्मेशन। तो इसमें क्या होता है, normally information is obtained from secondary sources. ज़्यादातर क्या कर, किया करता है बेस लाइन में, ये लोगों वगैरह से सेकेंडरी सोर्स से ये इंफॉर्मेशन गैदर की जाती है, ली जाती है when there exist a facility of database. और, और इसमें क्या करते हैं, इसमें इसके अलावा सेकेंडरी सोर्सेज के अलावा फील्ड सैम्पलिंग की जाती है और वहाँ से भी डेटा कलेक्ट किया जाता है, बेस लाइन डेटा कलेक्ट किया जाता है। तो उसके बाद क्या होता है, the task of collecting base line data start rise from the period of project inception, however majority of the task may be. अब जब बेस लाइन को जो डेटा कलेक्शन करते हैं हम, तो ये शुरू हो जाता है कि जब शुरू ये प्रोजेक्ट शुरू होता है, ख़ासकर जब स्कोपिंग हो रही होती है तो मैक्सिमम जो डेटा कलेक्शन है तब base line data collection collect किया जाता है तब। तो बेस लाइन स्टडी में क्या होता है, ये बेस लाइन स्टडी में होता क्या है, ये study of original status of environment. वहाँ पर क्या देखते हैं कि ओरिजिनल स्टेटस क्या है, वहाँ पर जहाँ प्रोजेक्ट लगेगा वहाँ भी एनवायरनमेंट कैसा है, क्या क्या चीज़ें हैं वो चीज़ देखी जाती है, जैसे बायोफिजिकल, सोशल, इकोनॉमिक कंडीशन वहाँ की, जहाँ पर प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं वहाँ का। तो बेस लाइन जो डेटा कलेक्शन होती है, जो डेटा होता है उसमें कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, कौन से होते हैं, हैं वो ये वाले उस स्टडी में these includes physical factors होते हैं, जैसे कि एरिया वहाँ कैसा है, वहाँ की सॉइल प्रॉपर्टीज़ क्या है, जियोलॉजिकल करैक्टरिस्टिक्स क्या है, वहाँ पहाड़ी एरिया प्लेन एरिया क्या है, वहाँ टोपोग्राफी क्या है, वही हो गया। तो वाटर शेड प्रॉपर्टीज़ क्या है वहाँ अगर है तो। उसके बाद क्या होता है, मतलब वाटर शेड प्रॉपर्टीज़ के बाद केमिकल्स में मतलब कि एयर, वाटर, नॉइस और सॉइल पोल्यूशन लेवल क्या है वहाँ का। इसके अलावा बायोलॉजिकल जैसे बायोडाइवर्सिटी क्या है उस एरिया की, फ्लोरा और फौना क्या है, ग्रुप ऑफ फ्लोरा हो गया, ग्रुप ऑफ प्लांट्स और फौना हो गया, ग्रुप ऑफ एनिमल्स क्या है वहाँ पर, स्पीशीज़ रिचनेस क्या है, स्पीशीज़ डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इकोसिस्टम किस तरह का है वहाँ, ये सारे बेस लाइन डेटा के साथ जुड़े हुए होते हैं। ये फैक्टर जो हैं जो इंक्लूड करते हैं बेस लाइन डेटा में, इसको इन चीज़ों को स्टडी करते हैं। प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ एंडेंजर्ड स्पीशीज़ वहाँ पर हैं कि नहीं, सेंसिटिव इकोसिस्टम कौन से हैं वहाँ पर। इसके अलावा सोशो इकोनॉमिक में डेमोग्राफी क्या है वहाँ की, कौन किस तरह के लोग रहते हैं, सोशल स्ट्रक्चर क्या है उनका, इकोनॉमिक कंडीशन क्या है लोगों की। इसके अलावा जो है लोकल्स जो डिस्प्लेसमेंट हो रहे हैं वो कौन है क्या है, ये सारी चीज़ें बेस लाइन डेटा में आता है। कल्चरल जो में क्या आता है, location and state of archaeological and religious sites. इसके अलावा आर्कियोलॉजिकल कोई साइट या रिलीजियस साइट तो नहीं है वहाँ पर, है तो क्या है, वो चीज़ें भी यहाँ पर डिसाइड होती हैं, देखा जाती हैं बेस लाइन डेटा कलेक्शन में। तो the method जो बेस लाइन डेटा कलेक्शन के टाइम यूज़ किया जाता है, जैसे I C I D checklist are use to collect the base line data. Base line data के लिए इस तरह का मेथड को यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा, जब हम फ्लो चार्ट देखते हैं तो उसमें लिखा होता है एक चीज़, वो होता है इम्पैक्ट प्रेडिक्शन। इम्पैक्ट प्रेडिक्शन तो जब हम लोग पढ़ते हैं, EIA करते हैं, तो सारे के सारे कई बार क्या होता है, अगर आप सही तरीके से ध्यान से नहीं पढ़ते तो सारे के सारी स्टेजेस एक जैसी लगती हैं, लेकिन आपको ये वीडियो देखकर अगर अच्छे से देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी इसके रिलेटेड कि क्या, किस स्टेप में क्या होता है। तो इम्पैक्ट प्रेडिक्शंस जो of the development project can be made by analysing the effect of a proposed activity on the resources present in the location. जो प्रोजेक्ट लगने जा रहा है उस प्रोजेक्ट की वजह से वहाँ के जो रिसोर्सेज हैं उस एरिया के, उन पर क्या इम्पैक्ट्स पड़ेंगे, उस चीज़ की प्रेडिक्शन की जाती है इस, इसमें। जैसे फोरकास्टिंग होती है कि पहले ही बता देंगे कि यहाँ पर क्या होगा, उसी तरीके से एस्ट्रोनॉमी में भी जैसे बताया जाता है उसी तरीके से प्रेडिक्शन की जाती है कि इस प्रोजेक्ट से जो है रिसोर्सेज, वहाँ के रिसोर्सेज पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, इस, इस स्टेज में ये चीज़ आती है इम्पैक्ट प्रेडिक्शन। तो इसमें क्या जाता है, field inventory carried out prior to project implementation provide the base information of. यहाँ पर इन्वेंट्री जो पहले ही बनाई होती है वो इन्फॉर्मेशन बताती है रिसोर्सेज के रिलेटेड, और हम प्रेडिक्शन दे सकते हैं कि देते हैं कि भाई क्या होगा प्रोजेक्ट लगने से। इसमें एक एग्जांपल है, और क्या एग्जांपल है कि जैसे fish resources survey in the river of Nepal, Nepal के फिश रिसोर्सेज पर जब एक सर्वे किया तो उसमें पता लगा भाई कि जो लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेटरी फिशेज़ हैं जो कि रिवर में एग्जिस्ट कर रही हैं, जो दूर दूरी तक तय करती हैं, माइग्रेट करती हैं, ऐसी फिशेज़ थी उस रिवर में। तो उन्होंने फिर क्या प्रेडिक्ट किया कि इस तरह की फिशेज़ को क्या हो सकता है, अगर वो डैम बनेगा तो उसे वो अप स्ट्रीम में नहीं जा पाएँगी ब्रीडिंग के लिए, तो उनके लिए ये डैम क्या करेगा, ऑब्स्ट्रक्शन काज करेगा, बैरियर बन जाएगा, ताकि वो फिर जो लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेटरी फिशेज़ हैं वो माइग्रेशन माइग्रेट होकर ऊपर जो रिवर में नहीं जाएँगी, जा सकेंगी ब्रीडिंग के लिए अपस्ट्रीम में। तो ये चीज़ होती है कि क्या प्रेडिक्शन दी, अगर डैम लगेगा, डैम लगने से वो रोक लगा देगा लॉन्ग डिस्टेंस कवर करने वाली मछलियों पर जो कि ब्रीडिंग करने के लिए अपस्ट्रीम में जाती हैं। तो ये एक एग्जांपल है। और जब प्रेडिक्शन करते हैं, model are closely linked with the field and laboratory experiments. इसमें ऐसे ही नहीं कर दे, देते कोई देख कर, इसमें लेबॉर्ट्री एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं, यहाँ पर एक्सपर्ट्स होते हैं, क्रिटिकल इंजीनियर, वो फिर एक्सपेरिमेंट करके डिसीजन लेते हैं और प्रेडिक्शन करते हैं। नेक्स्ट जो स्टेप है फिर आता है, अगर आप देखेंगे कि इम्पैक्ट एनालिसिस। अब क्या होता है कि इम्पैक्ट की एनालिसिस करते हैं हम, stages of EIA identify and predict likely environmental and social impact of the proposed project and evaluate the significance. Impact analysis या इम्पैक्ट इवैल्यूएशन भी इसको बोल सकते हैं हम इस चीज़ को। इसमें क्या करते हैं, जो जैसे इम्पैक्ट्स क्या क्या पड़ेंगे किसी प्रोजेक्ट के, उनको एनालाइज करते हैं, उसको एवेलुएट करते हैं किस तरह के, जैसे कि क्या इम्पैक्ट एनालिसिस होंगे कि बायोफिजिकल एंड सोशल और हेल्थ पर क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे। इसके अलावा डायरेक्ट इम्पैक्ट क्या होंगे, इनडायरेक्ट इम्पैक्ट और डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मिक्स जो इम्पैक्ट क्या पड़ेंगे प्रोजेक्ट लगने से। इसके अलावा प्रोजेक्ट इम्पैक्ट क्या ज़्यादा होंगे, हाई होंगे, मैग्नीट्यूड उनका क्या होगा, मॉडरेट होगा या कम होगा, लो इम्पैक्ट पड़ेंगे। इसके अलावा एक्सटेंट क्या होगा, वो इम्पैक्ट कहाँ तक रहेंगे, जो उसका असर पड़ेगा, इफेक्ट पड़ेंगे, वो लोकल तक ही सीमित रहेगा या रीजनल लेवल पर पड़ेंगे या ट्रांस बाउंड्री, ये दूसरे कंट्रीज़ में जब स्टेट से बाहर भी या ग्लोबली पूरे पड़ेंगे कि आप कहाँ पड़ेंगे। इसके अलावा टाइमिंग के हिसाब से कि इमीडिएट इम्पैक्ट पड़ेंगे या लॉन्ग टर्म इफेक्ट पड़ेंगे। जैसे कुछ इम्पैक्ट ऐसे हैं जैसे हिरोशिमा पर हिरोशिमा पर जब एटॉमिक बम गिराया अमेरिका ने तो वहाँ पर उसी समय इमीडिएट कितने लाखों लोग मारे गए थे, लेकिन उसके इम्पैक्ट आज भी हैं। तो इमीडिएट इफेक्ट भी पड़े और लॉन्ग टर्म इफेक्ट भी पड़ रहे हैं। तो ये एक एग्जांपल ऐसे। तो इसी तरीके से ड्यूरेशन क्या है, टेम्परेरी है या परमानेंट, टेम्परेरी इम्पैक्ट पड़ेंगे या परमानेंट पड़ेंगे। इसके अलावा उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, लो लाइकलीहुड होगा या हाई प्रोबेबिलिटी होगी, रिवर्सिबल होंगे या इरिवर्सिबल इम्पैक्ट पड़ेंगे, तो वो अनइम्पॉर्टेंट होंगे या इम्पॉर्टेंट होंगे, ये सारी चीज़ें क्या हैं रिलेटेड टू क्या होते हैं इम्पैक्ट एनालिसिस हैं कुछ जो इसमें आता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा जो कि टूल्स कौन से यूज़ करते हैं जब इम्पैक्ट की एनालिसिस करते हैं हम, तो उसमें ये टूल्स हैं कुछ checklist method, matrix method, network method, overlay जैसे मैप बनाकर, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम यूज़ करके, एक्सपर्ट सिस्टम, प्रोफेशनल जजमेंट करके इम्पैक्ट का एनालाइज की करते हैं हम। तो जो नेक्स्ट आता है वो है मिटिगेशन मेज़र जो लेते हैं। मिटिगेशन होता है कि किसी भी इम्पैक्ट को रिड्यूस करना, कम करना। जो हम EIA में क्या करते हैं, एक्शंस लेते हैं, उनको रिड्यूस कैसे किया जाए, मतलब जो भी हम लगाएंगे प्रोजेक्ट लगे लगेगा वहाँ पर, उसके जो असर पड़ेंगे उनको कैसे कम किया जाए, उसको कम करने के लिए बोलते हैं मिटिगेशन मेज़र, ताकि किसी तरह का भी कोई बुरा असर, एडवर्स इफेक्ट जो है एनवायरनमेंट पे उस प्रोजेक्ट की एक्टिविटी से ना पड़े। तो इसमें और क्या करते हैं हम, it involves to enhance environmental and social benefits. इसके अलावा इस तरीके से उसको इम्पैक्ट्स को तो हम रिड्यूस करते हैं, इसके अलावा इन्वायरमेंट और सोशल बेनिफिट हों उन चीज़ों के लिए हम स्टेप्स लेते हैं मिटिगेशन मेज़र में। तो नेक्स्ट जो आता है वो आती है EIA report. EIA report क्या फिर, तो EIA report को हम और क्या बोलते हैं, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट स्टेटमेंट भी बोलते हैं। कहीं आप इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट स्टेटमेंट भी देखेंगे लिखा हुआ। तो ये क्या होता है, this the stages present the result of EIA in the form of report. जितनी भी स्टेजेस होती हैं फिर EIA में उनको हम फ्रेम करते हैं रिपोर्ट के फॉर्म में, और फिर क्या किसको सबमिट करते हैं, डिसीजन मेकिंग बॉडी को करते हैं, या जो होता है उसको फिर सबमिट कर देते हैं ये रिपोर्ट बनाकर। जितना भी हमने प्रोसेस किया उसके एंड में क्या बनती है, फिर एक रिपोर्ट बनती है। तो रिपोर्ट क्या होता है, रिपोर्ट is a जो environment impact statement is a compilation of several important project components, जिसमें बहुत सारे इन्वायरमेंट जो जो प्रोजेक्ट लगेगा उसके कंपोनेंट्स होते हैं, इंक्लूडिंग the project की डिस्क्रिप्शन होती है, और क्या होता है असेसमेंट ऑफ इन्वायरमेंट होता है, सोशल इम्पैक्ट्स क्या पड़ रहे हैं, मिटिगेशन मेजर कौन से ले सकते हैं, और मॉनिटरिंग प्लान्स क्या हैं आगे प्रोजेक्ट लगने के बाद, ये सारे इन्वॉल्व होते हैं EIA रिपोर्ट में। कि जब रिपोर्ट बनेगी तो ये सारी चीज़ें इंक्लूड होनी चाहिए। During this step all the information gathered during the previous step is compiled into a comprehensive report. क्या क्या करते हैं, जितने भी हमने पिछले जितने स्टेप्स हैं उनकी सारी को एक रिपोर्ट के फॉर्म में हम कंपाइल करते हैं, इसमें इन्वायरमेंट इम्पैक्ट रिपोर्ट बनाते हैं फिर हम, और फिर क्या करते हैं मिनिस्ट्री को ये रिपोर्ट सबमिट करते हैं, मिनिस्ट्री को फिर ये रिपोर्ट सबमिट कर देते हैं।
उसके बाद क्या होता है नेक्स्ट, एक quality EIA report has the following characteristics. कोई भी जो रिपोर्ट होती है क्वालिटी की, उसके कुछ ये जो EIA की रिपोर्ट बनाते हैं या स्टेटमेंट बनाते हैं, इसकी कुछ ये करेक्टरिस्टिक्स होना चाहिए। It is well structured, अच्छे तरीके से स्ट्रक्चर मतलब बनी होनी चाहिए, सीक्वेंस में होनी चाहिए, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ सीक्वेंस वाइज इस तरीके हो। वो नॉन टेक्निकल लैंग्वेज होनी चाहिए, टेक्निकल नहीं, क्या मतलब कि मुश्किल नहीं होनी चाहिए, ईजी होनी चाहिए ताकि ईजिली समझ आ सके। और supported by data and well execute executed analysis, अच्छे से एनालिसिस भी किया होना चाहिए और डेटा का साथ साथ होना चाहिए कि क्या होना है। It provide information that is useful and relevant to decision making. इसमें इंफॉर्मेशन इतनी होनी चाहिए कि जब डिसीजन मेकिंग करनी है तो उसको आसानी से वो डिसीजन दे सकें कि प्रोजेक्ट लगना है कि नहीं लगना है। इसमें सेटिस्फैक्ट्री प्रेडिक्शंस भी दी होनी चाहिए कि क्या एडवर्स इफेक्ट पड़ सकते हैं प्रोजेक्ट की वजह से, और उनके लिए क्या फिर हम मिटिगेशन मेज़र कि किस तरह के मेज़र लें ताकि वो इम्पैक्ट को कम कर सकें या ख़त्म कर सकें। तो ये वाला मतलब इस इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट में ये सब चीज़ें होनी चाहिए। उसके बाद आता है जो रिपोर्ट के बाद review of EIA, review of EIA। Review of EIA में क्या करते हैं, it examine the adequacy and effectiveness of the EIA, कि जो EIA किया है हमने वो कितना इफेक्टिव है, रिपोर्ट EIA report में उसको हम रिव्यू करते हैं। और फिर क्या करते हैं, provide the information necessary for decision making, और फिर रिव्यू करके हम देखते हैं कि जो डिसीजन मेकिंग है वो हो पाएगी कि नहीं इस रिपोर्ट के थ्रू, इस चीज़ में वो रिव्यू किया जाता है। तो review the quality of EIA report, review specially किस चीज़ के लिए किया जाता है, रिपोर्ट जो बनती है उसका रिव्यू किया जाता है कि जो रिपोर्ट बनी है उसकी क्वालिटी देखते हैं हम ठीक बनी है कि नहीं, और फिर देखते हैं कि उस रिव्यू जो रिपोर्ट बनी है उसमें पब्लिक अकाउंट्स जो हैं वो भी हैं कि नहीं, पब्लिक की जो कमेंट्स हैं वो हैं कि नहीं, देखा गया कि नहीं। Determine if the information is sufficient, और फिर हम देखते हैं कि इन्फॉर्मेशन जो दी है वो काफ़ी है कि नहीं, और आइडेंटिफाई करते हैं any deficiency to be corrected, अगर कोई डेफिशिएंसी है तो उसको क्या करते हैं हम, अगर कमी है तो रिव्यू करके हम दोबारा से उसको क्या कर सकते हैं, करेक्ट करवा सकते हैं इन्वायरमेंट इम्पैक्ट रिपोर्ट के थ्रू। तो इसमें ये ये जो रिव्यू की करते हैं जब ये ये इसमें पब्लिक पार्टिसिपेशन जो है बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एक, कि इसमें एक चीज़ हम ज़रूर देखते हैं कि इसमें पब्लिक की पार्टिसिपेशन भी करते हैं कि जब रिपोर्ट आती है फिर पब्लिक को पूछते हैं ये रिपोर्ट ठीक है कि नहीं, तो ये इंपॉर्टेंट है एक स्कोपिंग में और एक रिव्यू ऑफ EIA में पब्लिक की पार्टिसिपेशन ज़रूरी है, हमें कराई की जाती है, बाकी स्टेप्स में कराएं या ना कराएं।
और जब रिव्यू हो जाता है सारी चीज़ें, जब लगता है कि रिपोर्ट ठीक बनी है, सब चीज़ें ठीक हैं, करेक्शन करा लेते हैं, फिर नेक्स्ट स्टेप जो हमारा होता है उसमें क्या करते हैं हम, डिसीज़न मेकिंग होती है। फिर डिसीज़न मेकिंग होती है जिसमें क्या होता है, it decide whether the project is rejected, approved और नीड्स फर्दर चेंज। इस डिसीज़न मेकिंग में वो ये होता है कि प्रोजेक्ट लगेगा या रिजेक्ट होगा या उसको चेंज चाहिए अभी भी। अगर रिजेक्ट होता है तो इसको रीडिज़ाइन और रीसबमिशन के लिए भेजा जाता है, और अगर रिजेक्ट नहीं होता तो फिर इसको पोस्ट अप्रूव्ड हो जाता है और फिर अगला स्टेप होता है पोस्ट मॉनिटरिंग स्टेज। अगर नहीं होता तो क्या हो जाएगा उसके बाद, अब, अब क्या होगा, प्रोजेक्ट अप्रूव हो गया जी, अप्रूवल मिल गया, प्रोजेक्ट लगने लग गया। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग। ये stage comes into play once a project is commission. जब प्रोजेक्ट लग जाता है, प्रोजेक्ट शुरू हो जाता है, उसके बाद ये क्या आता है, पोस्ट मॉनिटरिंग स्टेज आती है। पोस्ट में होता है बाद में, प्री होता है पहले। तो it checks to ensure that the impact the project do not exceed the legal standard. इसमें हम ये चीज़ भी देखते हैं कि जो प्रोजेक्ट है जिस हिसाब से स्टैंडर्ड हमने सेट किए हैं गवर्नमेंट ने या अथॉरिटी ने, गवर्नमेंट जो भी अथॉरिटी होती हैं उसमें जो किए हैं स्टैंडर्ड, उसके हिसाब से चल रहा है प्रोजेक्ट के नहीं। सपोज करो किसी प्रोजेक्ट में इतनी नॉइस निकलनी चाहिए या इतना एयर पोल्यूशन होना चाहिए और जब वाटर पोल्यूशन उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और प्रोजेक्ट लगने के बाद उन्होंने प्रॉमिस कुछ किया और करने कुछ ज़्यादा लग गए, तो वो ना हो, इसके लिए फिर पोस्ट मॉनिटरिंग करते रहना पड़ता है ताकि उसको फिर मिटिगेशन मेजर से कम करते रहें टाइम टू टाइम। और it is the responsibility होती है प्रोपोनेंट की जो प्रोजेक्ट लगाता है कि वो रेगुलर क्या कर दे, मॉनिटरिंग कराता रहे और ऑडिटिंग भी करा करे इन्वायरमेंट उसकी परफॉर्मेंस की, जो उसका प्रोजेक्ट परफॉर्म कर रहा होता है उसकी ऑडिटिंग भी कराता रहे। जैसे किसी भी इंस्टीट्यूशन में हो, कोई भी हो तो ऑडिट होता है। इसी तरीके से यहाँ पर भी एक स्टेप होता है बाद में जब प्रोजेक्ट लग जाता है उसमें, क्योंकि दो चीज़ें याद रखना कि environmental impact assessment EIA जो है वो प्रोजेक्ट लगने से पहले किया जाता है और फिर नेक्स्ट जो है वो लग जाता है प्रोजेक्ट तो फिर इन्वायरमेंटल ऑडिट होता है। इन्वायरमेंटल ऑडिट ई ए सिर्फ होता है उसको बोलते हैं। वो फिर करते रहना टाइम पड़ता है टाइम टू टाइम ताकि वो स्टैंडर्ड के हिसाब से प्रोजेक्ट जो है वो काम करता रहे। तो उसके बाद जो है जब पोस्ट मॉनिटरिंग में फिर क्या आता है, फॉलो अप करते रहते हैं। इसी में आता है मॉनिटरिंग में ही कि follow up refer to monitoring करते हैं, जिसमें एवेलुएशन करते हैं, मैनेजमेंट करते हैं और communication of environment performance of a project जो है ये चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं फॉलो अप में।
Follow up takes place after the approval of decision making once development activity has been implemented. जब प्रोजेक्ट लग गया तो उसके बाद फॉलो अप, जैसे मॉनिटरिंग मतलब है वो फॉलो, इसको बोलते हैं फॉलो अप करते रहो तो वो चलता रहता है। फिर जब प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट हो जाता है तो उसके बाद, तो इसके बाद क्या होता है, preparation and details of follow up program should be determined during the pre decision stage. लेकिन जो फॉलो अप क्या करना है ये पहले ही डिसाइड कर लेते हैं। पिछले जो स्टेप्स होते हैं ना EIA के स्टेजेस में हैं, उनमें ही फॉलो अप क्या करना होता है पहले ही डिसाइड कर लेते हैं। प्री डिसीजन होता है कि ये ये चीज़ें करनी होती हैं। तो follow up is essential for determine the outcome of impact assessment activities. Follow up किसी भी प्रोजेक्ट के लिए ज़रूरी होता है करना कि प्रोजेक्ट लग गया तो उसको चीज़ों को दोबारा से उसकी ऑडिटिंग और सब चीज़ें करते रहना, उसको असेस करते रहना कि कहीं प्रोजेक्ट में कोई गलती तो नहीं हो रही। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट एक एग्जांपल है कि जैसे भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई 1984 में, तो वहाँ पर क्या हुआ कि वहाँ पर मिथाइल आइसोसाइनेट गैस लीक हो गई थी वहाँ पर यूनियन कार्बाइड इंडस्ट्री से। तो अगर वहाँ पर प्रोजेक्ट जब लगा होगा तो तब तो ये ये चलो नहीं करते थे, क्योंकि ये 1994 में शुरू हुआ लीगली, इंडिया में लीगली तब हुआ है। लेकिन अगर उसको क्लियरेंस देते या दिए हो ऐसे प्रोजेक्ट को, तो उसके बाद जो लग गया, जब लग गया तो उसके बाद अगर फॉलो अप ना करते, अगर उनको उसका फॉलो अप किया होता शुरू में जब प्रोजेक्ट लगा होगा, उन्होंने अलग अलग प्रॉमिस किए होंगे भोपाल गैस वहाँ पर यूनियन कार्बाइड इंडस्ट्री वालों ने कि ऐसी मशीनरी है, ऐसे लोग काम करेंगे, और रिहायशी और ऐसे इलाके में लगा दिया जहाँ पर ज़्यादा लॉस ऑफ लाइफ वगैरह हुई तो वहाँ पर कर दिया, लेकिन बाद में उसको मेंटेन नहीं किया, मशीनरी को मेंटेन नहीं किया, वहाँ की लेबर को, लोगों को, वर्कर को मेंटेन नहीं किया, अब वहाँ पर जिसकी वजह से इस तरह का एक्सीडेंट हुआ। इसीलिए ऐसे प्रोजेक्ट्स के लिए क्या करते हैं, फॉलो अप करते हैं, ताकि क्या हो कि प्रोजेक्ट लगने के बाद वो काम सही तरीके से कर रहा है कि नहीं, वो थ्रेट तो नहीं है किसी वहाँ के एनवायरनमेंट के लिए या लोगों के लिए या बाकी चीज़ों के लिए, सराउंडिंग के लिए, तो वो इस चीज़ से फिर फॉलो अप से ही वो कवर अप हो सकता है। तो this is all about today's topic. Thank you students.